नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का let's crack UPSC CSE के हिंदी के ऑफिशियल वीडियो चैनल पे। तो दोस्तों क्या हाल चाल चल रहा है सभी का? मस्त जबरदस्त जिंदाबाद सभी लोग। चलिए तो दोस्तों मेरा नाम है अंकित, मैं आपके सामने आपकी क्लास लेकर के उपस्थित हो जाऊंगा गाइस। तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, याद रखिएगा world history का जो हमारा सीरीज चल रहा था उसी के आगे आज हम बढ़ेंगे। आज उसके आगे हम टॉपिक कंडक्ट करने का प्रयास करेंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन यहाँ पे। तो सभी लोग फटाफट आ जाएंगे चैनल पे और लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आप सभी को नोटिफिकेशन मिल पाए, ठीक है। तो लाइक शेयर करना बहुत जरूरी है और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पे प्रेस करना, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगी, याद रखिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे सब्सक्रिप्शन की। अगर आप लोगों ने अभी तक अनअकैडमी के लर्निंग ऐप का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो ले लीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि टॉप एजुकेटर के माध्यम से आपकी तैयारी को एकदम से आसान बनाने की कोशिश की जाती है, जिससे आपके तैयारी में लगने वाला जो समय है उसको हम कम से कम कर पाए, ठीक है, याद रखिएगा। साथ ही साथ आज का जो टॉपिक है हमारा वो world history में आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, यूनिफिकेशन या Unification of Italy, मतलब इटली का एकीकरण, ठीक है, याद रखिएगा। हमने इसके पहले जो पढ़ा था, क्योंकि क्या क्या टॉपिक हमने world history में पहले पढ़ लिया, ये भी बात समझ लीजिए आप लोग। अभी तक हमने अमेरिकन रिवोल्यूशन पढ़ा, फिर उसके बाद अमेरिकन गृहयुद्ध के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था कि अमेरिका का गृहयुद्ध जो हुआ था, उसके बाद फ्रांसीसी क्रांति हमने पढ़ी थी, और फ्रांसीसी क्रांति के बाद हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन पढ़ा था, मतलब औद्योगिकरण पढ़ा था, और औद्योगिकरण के बाद ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जो है इटली का एकीकरण, याद रखिएगा सभी लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ जानकारी मेरे बारे में है, आप लोग ध्यान से इसको देख लीजिएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप सभी को पीडीएफ चाहिए इस क्लास की तो अनअकैडमी अंकित, ठीक है, अनअकैडमी अंकित के नाम से टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी, याद रखिएगा। सारी पीडीएफ आपको इसी चैनल पे मिलेगी और उसका लिंक है T dot me slash Ankit Unacademy, ठीक है, यहाँ से आपको मिल जाएगा, आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं यहाँ पे, याद रखिएगा, ठीक है। आप लोगों के लिए कुछ यहाँ पे did you get the news, कुछ नया कुछ ऑफर्स आने वाले हैं, ठीक है, आप लोगों के लिए, ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे। और साथ ही साथ सेकंड, मतलब आज आप लोगों के लिए अगर हम बात करें तो कॉम्बैट हुआ होगा, जो बच्चों ने दिया है बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं दिया है वो नेक्स्ट कॉम्बैट की तैयारी करेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। कॉम्बैट में कुछ नहीं करना है यहाँ पे। अगर हम बात करूं तो ये सेकंड जनवरी का आज का, मतलब आज जो आज दो तारीख है, तो सभी को पता है यहाँ पे कि आज कॉम्बैट ग्यारह ए एम पे कंडक्ट कराया गया है। जिन बच्चों ने दिया है आज बहुत अच्छी बात है, जो नहीं दे पाए हैं वो नेक्स्ट के लिए जाकर के इनरोल कर लीजिए। इनरोल करो, हर संडे को, प्रत्येक संडे को होता है ये, एवरी संडे आपको ग्यारह ए एम पे कंडक्ट कराया जाता है कॉम्बैट। आपका कोड लगाइएगा ए एन के जीरो सिक्स और ज्वाइन हो सकते हो, याद रखना, बहुत आसान है आप लोगों के लिए।
साथ ही साथ अगर बात करें यहाँ पे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के साथ आप लोगों को कुछ यहाँ पे कुछ ऑफर्स मिल रहे हैं, जैसे लाइव मेंटरिंग हो रही है आप लोगों के लिए, ठीक है, स्टडी प्लानर और साथ में मेंस की क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस हो रही है, ओपन हाउस विथ एजुकेटर्स, ठीक है, याद रखना। और लोन की भी सुविधा उपलब्ध है अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे, ठीक है, लोन भी मिल सकता है, आप अपनी तैयारी के लिए लोन की सुविधा से भी अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं। जीरो इंटरेस्ट रेट पे कोई भी इंटरेस्ट रेट आपको नहीं देना है, नो प्रोसेसिंग फीस, कोई भी फीस आपको नहीं पे करनी है, प्रोसेसिंग चार्ज कुछ भी नहीं लगता इसमें, याद रखिएगा। और साथ ही साथ फ्लेक्सिबल टेनोर भी आप लोगों के लिए है और मिनिमल पेपर वर्क आप लोगों के लिए है, याद रखना। तो ये है, जिन बच्चों को इकोनॉमिकल दिक्कत आ रही है थोड़ी सी, वो लोन की सुविधा के साथ भी अपनी तैयारी को शुरुआत कर सकते हैं। दोनों सब्सक्रिप्शन पे आपको 10% का ऑफ मिलेगा, 10% का डिस्काउंट मिलता है, याद रखिएगा। अगर आप मेरा कोड इस्तेमाल करते हो ए एन के जीरो सिक्स या फिर A N K zero, same code है, ए एन के जीरो सिक्स के माध्यम से आपको 10% का ऑफ प्लस वाले सब्सक्रिप्शन पे और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे, दोनों सब्सक्रिप्शन पे आपको मिल जाता है। साथ ही साथ ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शन पे भी 10% का ऑफ आप सभी को कोड से मिल जाता है ए एन के जीरो सिक्स से, याद रखिएगा। चलिए, तो world history हम पढ़ रहे हैं, तो world history का बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता है कि world history कितनी इंपॉर्टेंट है। तो आज जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है हमारा, ठीक है, इटली में राज्य निर्माण, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा सभी लोग, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसके पहले हमने कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ लिए हैं, पहले उस पर थोड़ी सी चर्चा हम यहाँ पे कर लेते हैं कि कौन-कौन से, फिर से यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आप लोगों के लिए, बहुत सारे बच्चे नए होंगे आज क्लास में, ठीक है, तो सभी लोगों को पता चलेगा world history में हमने कौन-कौन से टॉपिक हमने पढ़ लिए हैं। तो हमने पढ़ा है, अगर बात किया जो हमने पढ़ चुके हैं हम, अमेरिका, अमेरिका की क्रांति, अमेरिका की क्रांति हमने पढ़ लिया है। साथ में उसी में, ठीक है, गृह युद्ध, जो अमेरिका का गृह युद्ध था उसको भी हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था फ्रांसीसी, फ्रांसीसी क्रांति हमने पढ़ा था, फ्रांसीसी क्रांति हमने पढ़ा पूरा का पूरा। फिर हमने औद्योगिकरण पढ़ा, यह हमें औद्योगिक क्रांति हम लिख देते हैं, औद्योगिक, औद्योगिक क्रांति। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आपका इटली, इटली का एकीकरण, कि कैस, किस तरीके से इटली का एकीकरण हुआ। इसके बाद टुडे, आज का ये टॉपिक है, ठीक है, याद रखिएगा। तो आज का हमारा ये टॉपिक है भैया कि इटली का एकीकरण किस तरीके से होता है, याद रखना। क्या क्या टॉपिक हमने कंप्लीट किया है, ये इतने टॉपिक्स हमारे कंप्लीट हो जाए, मतलब तीन टॉपिक जो मेजर टॉपिक आपके होते हैं, ठीक है, औद्योगिक क्रांति या फिर औद्योगिकरण कहते हैं उसको, औद्योगिकरण, ठीक है। तो जितना हमने, इतना हमने कंप्लीट कर चुके, तीन जो मेजर टॉपिक हैं आपके world history के वो हमने कवर कर लिए हैं। बस आज हमको इटली का एकीकरण पढ़ना है, काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखना सभी लोग। तो चलिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं इटली के एकीकरण के बारे में लेकर के कि क्या-क्या चीजें आज हमको यहाँ पे डिस्कस करनी है। तो सभी लोग बेटा यहाँ पे शेयर जरूर कर दीजिएगा सेशन को, ठीक है, और लाइक भी कर देना, और चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा सभी लोग। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक इटली का एकीकरण। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे सबसे पहले। चलो तो सबसे पहले हम इसकी भूमिका पढ़ेंगे, पृष्ठभूमि पढ़ेंगे कि भैया इटली का एकीकरण इतना इंपॉर्टेंट क्यों था और क्यों इतना ज-, क्यों इटली का एकीकरण हुआ, उसके बारे में हम यहाँ पे आज थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आपसे, ठीक है। अ, बहुत लंबी क्लास नहीं होगी, थोड़े बहुत चीज़ों को मैं आज आपको समझाऊंगा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए तो डिस्कस करते हैं यहाँ पे। सबसे पहले बात कर ले हैं इटली का, ठीक है। इटली का एकीकरण यूरोप में हुई 19वीं सदी की कुछ महत्वपूर्ण तथा उल्लेखनीय घटनाओं में से एक है, ठीक है। महत्व कह रहा भैया कि इटली की जो घटना थी आपकी, वह जो महत्व 19वीं सदी में कुछ जो महत्वपूर्ण घटनाएं घटी थी उन्हीं में से एक घटना यह भी है आपका इटली का एकीकरण, ठीक है। क्या था प्राचीन काल में, कह रहा भैया प्राचीन काल में रोमन सभ्यता का अंग रहने के कारण यूरोप की रा, राजनीति में इटली का एक महत्वपूर्ण स्थान था। देखो अगर हम बात करें यहाँ पे तो प्राचीन प्राचीन काल में रोमन सभ्यता का एक पार्ट था ये इटली जो आपकी थी, ये रोमन सभ्यता, याद रखिएगा सभी लोग यहाँ पे बेटा ध्यान से समझना कि रोमन सभ्यता का यह एक अंग था, पार्ट था एक, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, रोमन सभ्यता का एक ब्रांच था अगर हम बात करें तो, ठीक है। तो यूरोप की राजनीति, इस वजह से यूरोप की राजनीति में इटली का महत्वपूर्ण स्थान था, मतलब इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है इटली। कहा कि यूरोपियन अगर हम राजनीति की बात करें, ठीक है, तो पॉलिटिकल रूप से अगर हम बात करें तो यहाँ पे पॉलिटिकल रूप से अगर देखा जाए तो इटली का महत्वपूर्ण स्थान था आपका यूरोप में, ठीक है, क्योंकि वह रोमन सभ्यता का एक पार्ट था, इस वजह से काफी उसका प्रभाव उसका ज्यादा था, जो कि रोमन साम्राज्य के पतन के बाद धार्मिक केंद्र के रूप में परिवर्तित हो चुका था। कह रहा भैया कि क्या हुआ, रोमन साम्राज्य का जब पतन हुआ, रोमन साम्राज्य के पतन के बाद, ठीक है, क्या हुआ, धार्मिक केंद्र के रूप में परिवर्तित हो चुका था। मतलब कि जो इटली था वह धर्म धार्मिक केंद्र हुआ करता था। जब रोमन साम्राज्य का पतन हुआ उसके बाद धार्मिक केंद्र के रूप में यह क्या हुआ बेटा, परिवर्तित हो गया पूरी तरीके से, ठीक है। कलांतर में बात कर रहा भैया, कलांतर में यद्यपि इटली का राजनीतिक महत्व खो चुका था, परंतु सामाजिक तथा, ठीक है, सामाजिक तथा धार्मिक क्षेत्र में इटली अभी भी उल्लेखनीय था। देखो जब धीरे धीरे व्यवस्थाएं आगे बढ़ती हैं, बदलती हैं थोड़ी बहुत व्यवस्थाएं यहाँ पे, तो कह रहा कालांतर में यद्यप इटली, ठीक है, यद्यप इटली का राजनैतिक महत्व, ठीक है, राजनैतिक महत्व जो है वह खो चुका। मतलब जब आने वाला जो समय था धीरे धीरे इटली का राजनीतिक महत्व यहाँ पे समाप्त हो गया, लोग ज्यादा इटली के बारे में नहीं समझ रहे, तो धीरे धीरे क्या हुआ, इटली का महत्व राजनीतिक दृष्टि से क्या हुआ बेटा, समाप्त होने लगा, ठीक है। लेकिन परंतु सामाजिक, ठीक है, सामाजिक तथा धार्मिक क्षेत्र में इटली अभी भी उल्लेखनीय था। मतलब यहां पर क्योंकि आप सभी को पता है कि जब रोमन साम्राज्य का पतन हुआ, ठीक है, रोमन साम्राज्य का जब बेटा पतन होता है तो इटली जो है वो धार्मिक का, धर्म का केंद्र बन जाता है, ठीक है, धर्म का केंद्र बन जाता है। तो भले ही उसकी राजनीति में प्रभाव कम हुआ, लेकिन वह अपनी पकड़ सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में अभी भी मजबूत किए हुए था, ठीक है, धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में उसकी पकड़ अभी भी बनी हुई थी, ठीक है। फिर आगे देखोगे धीरे धीरे क्या होता है, आगे घटनाएं का घटती हैं, ठीक है, अपनी भौगोलिक स्थिति के कारण, ठीक है, अपनी भौगोलिक स्थिति के कारण इटली अनेक खंडों में विभक्त था, ठीक है। अगर हम बात करें इसकी भौगोलिक स्थिति, अगर आप इटली की देखोगे तो अनेक खंडों में यह आपका बटा हुआ है। अगर हम बात करें इटली की, ठीक है, आप लोग मैप में जरूर देख लीजिएगा एक बार, ठीक है, याद रखना, मैप देख लेना एक बार, देख लोगे ना सभी लोग कि नहीं देख पाओगे? आए मैप जरूर देख लेना एक बार इटली का आप लोग, ठीक है। तथा विभिन्न यूरोपीय देश, ठीक है, उस पर अपना प्रभुत्व कायम करने का प्रयत्न कर रहे थे। देखो पहली बात तो अनेक खंडों में बटा हुआ है इटली, ठीक है, उसके कई सारे पार्ट्स हैं। फिर उसके बाद जो यूरोपीय देश थे, जो प्रभावी देश थे, मतलब जिनका प्रभुत्व ज्यादा था, वो क्या कर रहे थे यहाँ पे, ठीक है, अपना प्रभुत्व कायम करने का प्रयास कर रहे थे कि इटली हमारे पास आ जाए, ठीक है, अपना प्रभुत्व स्थापित करने का यहाँ पे प्रयास कर रहे थे ये लोग। फिर आगे देखोगे, ठीक है, मिंटरनिख इटली को मात्र एक भौगोलिक अभिव्यक्ति कहा करता था, मेटरनिख वही वाला, ठीक है, आप सभी को वियना कांग्रेस वाला मेटरनिख जिसने अध्यक्षता की थी, ठीक है, मेटरनिख ने जिसने वियना कांग्रेस की अध्यक्षता की थी वही है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। इसी प्रकार इसी समय यूरोप में हुए औद्योगिक क्रांति तथा फ्रांसीसी क्रांति के प्रभाव से चल रही आधुनिकीकरण की हवा इटली तक पहुंची। क्या हुआ देखो, जब मेटरनिख, अब इसी समय क्या हो रहा है बेटा कि इस समय जो यूरोप में, ठीक है, औद्योगिकरण की क्रांति, जब औद्योगिकरण की क्रांति यूरोप में चल रही थी, सबसे पहले कहां पे स्टार्ट हुआ, ब्रिटेन में स्टार्ट हुआ, फिर धीरे धीरे औद्योगिक क्रांति अमेरिका तक पहुंची, अमेरिका के बाद फ्रांस में पहुंची, फ्रांस के बाद जर्मनी में पहुंची, जर्मनी के बाद देखा जाए जापान में पहुंची, जापान के बाद आपके चाइना, चीन में भी पहुंची, और साथ ही साथ ही रूस, रशिया में भी फैली। तो ये इस तरीके से अगर हम बात करें तो औद्योगिकरण कहाँ पे हुई, यूरोप में औद्योगिक क्रांति तथा फ्रांसीसी राज्य क्रांति, ठीक है, राज्य क्रांति के, ठीक है, प्रभाव से चल रही आधुनिकीकरण की हवा। तो जो आधुनिकीकरण की बात हो रही थी इसमें औद्योगिक क्रांति में, साथ में फ्रांसीसी क्रांति में, स्वतंत्रता और समानता की बात अगर हम बात करें और भ्रातृत्व की बात अगर, और साथ ही साथ देश प्रेम की बात, ठीक है, ये सारी चीजें आपकी फ्रांसीसी क्रांति में चल रही थी। साथ में औद्योगिकरण में विकास किया जा रहा था, इंडस्ट्रियलाइज इंडस्ट्री इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहे थे, परिवहन की सुविधाएं बेहतर हो रही थी। मतलब अगर देखा जाए तो मॉडर्न एरा की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहा था, ठीक है, यूरोप पूरी तरीके से। तो यही हवा किसको लग गई, इटली तक भी पहुंच गई। भाई कब तक आप बचाओगे उसको, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या हुआ, यही चीजें इटली तक भी पहुंच गई तथा इससे, इसे संगठित होने के लिए, ठीक है, प्र-, प्रत्रेरित कर दिया, क्या उत्प्रेरित, ठीक है, उत्प्रेरित तथा इसे संगठित होने के लिए उत, देखो किसको संगठित होने के लिए, इटली को, ठीक है, इटली को कि भैया हमको भी तो आगे, इटली के लोग सोचे, इटली का जो, इटली के जो नागरिक थे उन्होंने भी सोचा भैया कि हमको भी तो क्या करना है, हमको भी तो प्र-, भाई उन्होंने कहा कि देखो यूरोप में औद्योगिक इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गया, ठीक है, लोग फ्रांसीसी क्रांति से बहुत कुछ सीख सीख रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं भाई, हमको भी तो कुछ चीजें सीखना चाहिए, है कि नहीं, हमको भी तो कुछ चीजें सीखना चाहिए। तो इस वजह से वहां पे भी क्या हुआ, लोगों ने कहा कि हमको एकजुट होकर के, ठीक है, संगठित होकर के क्या करना चाहिए, इन दोनों क्रांतियों से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए और अपना भी विकास करना चाहिए। इस वजह से यहाँ पे देखोगे आप लोग क्रांति क्या हो, यहाँ पे क्या होता है, इसका एकीकरण, इसी इटली का एकीकरण इसी वजह से तेजी से होने लगता है, ठीक है। क्या हुआ यहाँ पे, वस्तुतः यह एकीकरण यूरोप की मध्यकालीन व्यवस्था, ठीक है, मध्यकालीन व्यवस्था के राष्ट्रवादी राज्यों की, ठीक है, राष्ट्रवादी, ठीक है, राष्ट्रवादी, राष्ट्रवादी राज्यों की उत्पत्ति तक पहुंचने की एक अहम कड़ी है। अगर बात करें, कह रहा भैया वस्तु यह एकीकरण यूरोप की मध्यकालीन व्यवस्था के राष्ट्रवादी राज्यों की उत्पत्ति तक पहुंचने की एक क्या है, महम कड़ी है, एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में हम इसको देख सकते हैं। तो गाइज मुझे लगता है कि आप सभी को यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट था। आप सभी को मैंने अभी इटली का एकीकरण की जो भूमिका थी वो समझाई कि क्या इंट्रोडक्शन जो था किस तरीके से इसका हुआ, इसके बारे में अभी हमने चर्चा किया। तो गाइस सभी लोग एक बार यहाँ पे फटाफट यस जरूर कमेंट करेंगे कि अगर समझ में आ गया हो सभी को तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, याद रखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों के लिए, याद रखिएगा, क्योंकि इटली का एकीकरण आपसे पूछा जा सकता है, पेपर में क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं, याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, टॉपिक है ये, ठीक है। चलिए तो आई थिंक सो इतनी बातें तो आपको सभी को यहाँ पे समझ में आ ही गई होंगी, ठीक है।
अब हम बढ़ेंगे इसके आगे, ठीक है, याद रखने इसके आगे क्या हमको देखना है, काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसके आगे हमको समझने के लिए कि भैया यहाँ पे देखो क्या होता है कि कुछ, अब देखो इटली के एकीकरण की हमने भूमिका पढ़ ली, पृष्ठभूमि हमने यहाँ पे कवर कर ली कि पृष्ठभूमि क्या है इटली के एकीकरण की। अब हमको यहाँ पे समझना है कि इटली के एकीकरण में, ठीक है, कुछ अवरोध भी थे, ठीक है, याद रखना कि भैया इटली के एकीकरण की अगर हम बात करें तो कुछ बाधाएं थी एकीकरण में, कुछ बाधाएं थी। पहले उन बाधाओं पे हम यहाँ पे चर्चा करेंगे कि क्या बाधाएं आ रही थी इटली का एकीकरण करने के लिए। बहुत सारी बाधाएं थी, उन्हीं बाधाओं के ऊपर हम यहाँ पे विचार करेंगे। ध्यान से समझिएगा सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो विचार करना बहुत ही जरूरी है। चलिए ध्यान से देखिए, सबसे पहले सॉरी यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं आपकी बाधाओं पे। तो एकीकरण में बाधाएं कि भैया एकीकरण में क्या बाधाएं आ रही थी, क्या समस्याएं उत्पन्न हो रही थी, क्यों एकीकरण नहीं हो पा रहा था सही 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 तरीके से, उसी के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो सभी लोग बेटा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलिए, तो इटली के एकीकरण में बाह्य एवं आंतरिक अनेक बाधाएं विद्यमान थी। तो भैया बाह्य, बाह्य का मतलब है बाहर से, ठीक है, आंतरिक का मतलब है इटली के अंदर, इटली के बाहर और इटली के, मैं यहाँ पे समझाता हूं आपको, ठीक है। चलिए जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे अभी समझना, ध्यान से देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। तो जैसे मान लीजिए ये आपकी इटली है, अब बाह्य आंतरिक तो आप लोग समझ ही रहे हो, लेकिन हाँ यहां लिख लीजिए इटली। तो इटली का ये अंदर वाला हिस्सा है और ये बाहर वाला हिस्सा है। तो बाह्य कारक बाह्य, ठीक है, और साथ में आंतरिक, आंतरिक, ठीक है, आंतरिक दोनों कारक मौजूद थे। ये दोनों, ये दोनों के दोनों अगर हम बात करें बाह्य और आंतरिक, ठीक है, ये भी और ये भी, ये दोनों कारक आपके मौजूद थे किसमें अगर बात करें, ठीक है, यहाँ पे बाधाओं में, ठीक है, बाधाओं में इन दोनों का योगदान था, केवल व केवल बाह्य कारक का ही योगदान नहीं था यहाँ पे, यहाँ पे बाह्य के साथ साथ यहाँ पे आंतरिक कारकों का भी योगदान था कि यहाँ पे इटली का एकीकरण नहीं हो पा रहा था। क्या नहीं हो पा रहा था? एकीकरण। एकीकरण इसलिए करना जरूरी था क्योंकि ये कई कई भागों में विभक्त था ना। आपको मैंने शुरुआत दौरे में ही बताया आप सभी को कि इटली जो आपका था यह कई भागों में विभक्त था, इस वजह से इसका एकीकरण होना बहुत ही आवश्यक था, ठीक है, याद रखिएगा, इसी वजह से इसका एकीकरण भी हुआ। अगर विशेष करके हम यहाँ पे प्रावधानों पे चर्चा करें, थोड़ी सी बातों को समझे, तो इसका एकीकरण करना इसलिए ही आवश्यक था क्योंकि क्योंकि ये कई भागों में विभक्त था इटली। क्या था बेटा? यह कई भागों में विभक्त था, कई भागों में, ठीक है, कई भागों में, भागों में क्या था? विभक्त, ठीक है, विभक्त था। तो इसका क्या हुआ, जब वहां पे क्या हुआ कि औद्योगिकरण, औद्योगिक, औद्योगिक क्रांति, जब औद्योगिक क्रांति और साथ ही साथ फ्रांसीसी, फ्रांसीसी, फ्रांसीसी क्रांति, जब ये दोनों हुई, ठीक है, तो इनके जो आदर्श थे, ठीक है, आदर्श याद रखने, या फिर हम यहां पर लिखते हैं इनके जो मूल्य थे, मूल्य, ठीक है, इन मूल्यों को से किसने, इटली ने भी सीखा। इटली, इटली ने भी क्या है, इटली ने भी कुछ सीखने का प्रयास किया और इसने कहा कि भैया हमको भी क्या होना चाहिए, एक होकर के, ठीक है, क्या करना है, इटली ने भी कहा हमको एक होकर, एक होकर क्या होना चाहिए, विकास करना चाहिए, विकास, ठीक है। और लोगों के मन में भी धीरे धीरे, क्योंकि इसके अगर हम फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों की चर्चा करें, अब ध्यान, ध्यान से समझना, फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों की, ठीक है, मैं यहां पे लिखता हूं, ध्यान से समझना, फ्रांसीसी, फ्रांसीसी क्रांति, तो बेटा फ्रांसीसी क्रांति के आदर्श क्या थे, ठीक है, अगर आप डिस्कस करो किसी से भी, आप लोग, मैंने आपको पढ़ा रखा फ्रांसीसी क्रांति, लेकिन इसके आदर्शों की बात क्या करें, आदर्शों की बात थी मानव स्वतंत्रता, मानव स्वतंत्रता, कि मानव पूर्णतः स्वतंत्र है, ठीक है। दूसरी बात है समा-, मानव, यहाँ पे समानता की बात हो रही थी, समानता, और साथ ही साथ यहाँ पे, ठीक है, राष्ट्र के प्रति प्रेम की बात हो रही थी, राष्ट्रवाद की बात हो रही थी। क्या, राष्ट्र, राष्ट्रवाद, विशेषकर आपको यही तीन चीजें थी, तीन चीजें थी कि नहीं, ये तीन चीजें थी भाई। तो ये इसके तीन क्या थे, आदर्श थे, आदर्श, ठीक है, मूल आदर्श थे, मूल, मूल आदर्श किसके थे, फ्रांसीसी क्रांति के। फ्रांसीसी क्रांति के आपके तीन मूल आदर्श थे आपके, मानव स्वतंत्रता की मानव जन्म से स्वतंत्र है, ठीक है, समानता की समानता होनी चाहिए, किसी भी सोसाइटी में समानता होनी चाहिए, राष्ट्रवाद, राष्ट्र के प्रति अपना प्रेम व्यक्त करें, राष्ट्र के प्रति हमारा क्या होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए कि राष्ट्र हमारा ये है। तो इससे क्या हुआ, ये चीजें चल रही थी। और साथ में जब औद्योगिक क्रांति हुआ, यहीं पे लिखता हूं समझना, औद्योगिक क्रांति, तो जब औद्योगिक क्रांति होती है बेटा, तो औद्योगिक क्रांति के अगर हम बात करें तो इसके प्रभाव क्या पड़े, अगर देखा जाए तो विकास की राह, विकास की, विकास का मार्ग, इसने मार्ग खोल दिया, खोल दिया। सबसे पहला विकास का मार्ग खोल दिया, ठीक है। अगर देखा जाए यहाँ पे, ठीक है, तो विकास का मार्ग खोल दिया, जिससे क्या हुआ कि जो देश में औद्योगिक क्रांति हुई वो धीरे धीरे क्या हो गए, पूंजीपति होने लगे, पूंजीपति, वो पूंजीपति देश होने लगा देश। तो इससे भी क्या हुआ कि इन लोगों ने सीखने का प्रयास किया कि भैया, तो क्या हुआ, फ्रांसीसी क्रांति ये हुई ही थी, इनसे लोगों ने सीखा कि भैया स्वतंत्रता जरूरी है, साथ में समानता और राष्ट्रवाद। तो इनके मन में जो इटली के लोग थे, इनके मन में भी बेटा क्या हुआ, यहाँ पे राष्ट्र भावना जागी कि भैया नहीं, हमको एक होना चाहिए। इनके मन में भी राष्ट्र भावना जागी, और जब इनके मन में आपकी राष्ट्र भावना जगती है तो ये लोग भी और, और साथ ही साथ औद्योगिक क्रांति को देख रहे थे कि भैया जहां पे औद्योगिक इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है वहां पे विकास कार्य तेजी से हो रहे हैं, साथ ही साथ वह देश अमीर होते जा रहा है धीरे धीरे। तो इनके मन में भी आया कि भाई अगर हम भी एक हो जाते हैं और एक होकर के अगर हम प्रयास करें तो हम भी धीरे धीरे सफल हो जाएंगे, हम भी धीरे धीरे अमीर होते जाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे भी क्या हुआ, औद्योगिक क्रांति को थोड़ी सी यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे भी इटली का एकीकरण होना इस वजह से चालू होने लगा कि जब तक एकीकरण नहीं होगा तब तक हम जो सोच रहे हैं वो कभी हो नहीं पाएगा। लेकिन एकीकरण होना इतना आसान नहीं था, बहुत सारी बाधाएं थी इसमें। जैसे हम बाह्य कारक की बात करते हैं, बाह्य का, बाह्य कौन सी बाधाएं थी और साथ में आंतरिक, दोनों बाधाएं यहाँ पे मौजूद थी। आंतरिक बाधाएं भी थी और साथ में बाह्य बाधाएं भी यहाँ पे थी, एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों बाधाएं यहाँ पे रुकावट चल रही थी। कैसे, देखो यहाँ पे, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा सभी को शायद। एक तरफ जहां इसकी अगर हम बात करें, ध्यान से देखिएगा, कह रहा भैया एक तरफ जहां इसकी भौगोलिक स्थिति प्रमुख बाधा थी, तो दूसरी तरफ यह तीन राजनीतिक खंडों में विभक्त था, तीन राजनीतिक खंडों में विभक्त था। अगर हम बात करें ले एक तरीके से अगर बाधा की बात करें तो भौगोलिक बाधा तो थी ही, ठीक है, भौगोलिक बाधा तो एक तो थी, एकीकरण के लिए भौगोलिक बाधा थी, चलो ठीक है, भौगोलिक बाधाओं से निपटा जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं, थोड़ा बहुत प्रयास करेंगे तो वहां पे निपट सकते थे वो। लेकिन जो ये राजनीतिक खंडों बात करें, तीन राजनीतिक खंडों में यह क्या था, विभक्त था। उत्तरी इटली पहला था, उत्तरी इटली, दूसरा था मध्य इटली और तीसरा था दक्षिण इटली। देखो देखो समझना कैसे विभक्त था, देखो इस तरीके से था, ये था आपका उत्तर वाला, ठीक है, नॉर्थ इटली, ठीक है, ये था आपका साउथ इटली, और बीच में था आपका, ये बीच में था आपका, ठीक है, मध्य इटली, मिडिल इटली, मध्य इटली। तो किसमें, तीन भूखंडों में विभक्त था, याद रखना, तीन भूखंडों में, तीन राजनीतिक रूप से है, याद रखिएगा। ये सारी जो भी चीजें मैं पढ़ा रहा हूं आपको, ये राजनीतिक राजनीतिक रूप में तीन खंडों में विभक्त था आपका, ठीक है, तीन क्या खंडों में, तीन खंडों में आपका विभक्त था इटली, ठीक है। कौन? राजनीतिक रूप से इटली, ठीक है, याद रखें, राजनीतिक रूप से इटली जो था वो आपका तीन खंडों में विभक्त था, जिसको हम नॉर्थ इटली बोलते हैं, उत्तरी, दक्षिणी और साथ में मध्य वाला भाग मध्य इटली के नाम से हम उसको जानते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक, यही चीजें बता रहे हैं यहाँ पे। मध्य इटली में पोप, अब ये देखो यहाँ पे मैं समझाते हुए चलूंगा आप सभी को, याद रखिएगा कि जो मध्य इटली में पोप का राज्य होने के कारण इटली के उत्तरी एवं दक्षिणी हिस्से हिस्से एक दूसरे से अलग थलग थे। अब देखो यही एक समस्या आ रही थी यहाँ पे। देखो क्या था बेटा, आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि जो मध्य इटली था आपका ना, यहाँ मध्य इटली जो है यहाँ पे पोप का शासन था। ध्यान से समझना क्या था बेटा यहाँ पे, यहाँ पे आपका पोप का शासन, पोप का शासन, ठीक है, ये यहाँ पे आपका पोप का शासन था। अब पोप के शासन होने की वजह, शासन, पोप का शासन होने की वजह से यहाँ पे तो जो साउथ इटली था और साथ में जो नॉर्थ इटली था, ठीक है, याद रखिएगा, ये दोनों जो इटली थे ना, ये दोनों, ये दोनों जो थे बेटा आपके, ये दोनों, ये दोनों आपस, एक दोनों, ये दोनों आपस में, आपस में पूर्ण, याद रखना, पूर्ण रूप से, रूप से अलग थे, ठीक है, पूर्ण रूप से आपस में अगर बात करें, आपस में पूर्ण रूप से ये अलग थे, क्योंकि बीच में पोप का शासन था इस वजह से, ठीक है, पोप का शासन था बीच में, इस वजह से ये आपस में अलग हो गए थे, ठीक है, कोई यहाँ पे सरोकार नहीं था एक दूसरे से, ठीक है। फिर कह रहा दक्षिणी हिस्से एक दूसरे से क्या थे, अलग थे आपके, ठीक है। इतना ही नहीं, आए आ, एक सेकंड, हाँ, पोप यहां पे होगा आपका पोप, ठीक है। पोप भी एकीकरण का विरोध, विरोधी था, क्योंकि उसकी सत्ता सिम, सिमटती दिख रही थी। अब देखो, अब इतना ही नहीं था, अगर हम बात करें यहां पे कि भैया, क्योंकि पोप जो, अब पोप का शासन था, ठीक है, पोप का शासन था, और पोप जो थे भाई साहब, ये पोप, पोप साहब एकीकरण, एकीकरण, एकीकरण के क्या थे, एकीकरण के विरोधी। अब विरोधी क्यों हुए? क्योंकि उनको लगता था कि उनकी सत्ता जो है, सत्ता, ठीक है, उनकी सत्ता क्या की, सत्ता क्या होगी, सत्ता छिन जाएगी, ठीक है, सत्ता क्या होगी, सत्ता जो हो जाएगी छिन जाएगी, किससे, यहां से मध्य इटली, क्योंकि भाई अगर एकीकरण होगा तो नॉर्थ इटली साउथ इटली एक होंगे, क्या बीच में मध्य वाला भाग छोड़ दिया जाएगा? नहीं, इसका भी एकीकरण होगा, तो साथ में सब सबका एकीकरण होगा तो क्या होगा, पोप का शासन समाप्त हो जाएगा, ठीक है, पोप की सत्ता जो होगी वो छिन जाएगी उनसे, तो उनको भय हो गया था, भय व्याप्त हो गया था उनके मन में, ठीक है। फिर आप आगे देखोगे यहाँ पे, ठीक है, इसलिए पोप रोमन रोम, ठीक है, याद रखना, इसलिए पोप, ठीक है, याद रखना, पोप अपनी सत्ता बनाए, ठीक है, पोप रोम पर अपनी सत्ता बनाए रखना चाहता था। कैथोलिक यूरोप के देश भी पोप के अस्तित्व को नष्ट नहीं होने देना चाहते थे, अतः एकीकरण में विदेशी हस्तक्षेप प्रमुख बाधक बाधक तत्व था। अब देखो, जो पोप साहब हैं, ठीक है, ये जो पोप साहब हैं, तो जो तो ये पोप जो थे वो कैथोलिक धर्म को मानते थे, कैथोलिक कैथोलिक धर्म, कैथोलिक धर्म को मानते थे। और सभी को पता है कि जो कैथोलिक धर्म के अनुयायी थे, ठीक है, जिसमें विदेशी, जो विदेशी राष्ट्र, विदेशी राष्ट्र, विदेशी राष्ट्र, ठीक है, जो अनुयायी थे, अनु, ठीक है, अनुयायी, अनुयायी, अनुयायी थे किसके, कैथोलिक धर्म के, ठीक है, वो भी ये नहीं चाह रहे थे क्या हो कि इटली का एकीकरण हो, वो भी नहीं चाह रहे थे कि इटली का क्या हो एकीकरण। जैसे फ्रांस था, फ्रांस भी कैथोलिक धर्म को मानने वाला था, क्योंकि नेपोलियन ने बोल दिया था कि आपका कि राज्य का धर्म जो होगा वो कैथोलिक धर्म होगा, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि कैथोलिक धर्म को मानने वाले जो भी लोग थे वो लोग नहीं चाह रहे थे बेटा कि यहाँ पे ऐसी कुछ व्यवस्था होने पाए, याद रखना, ठीक है। फिर आगे देखोगे यहाँ पे, तो ये हो गया आपका। चलिए, इस वजह से भी यहाँ पे तो विदेशी हस्तक्षेप इस वजह से क्या हुआ, विदेशी हस्तक्षेप बढ़ने लगा और यह भी एक कारण में से निकल के सामने आया। फिर आपको यहाँ पे कुछ बाधाओं के बारे में और चर्चा करेंगे। आंतरिक बाधाओं में विभिन्न राज्यों के शासक भी एकीकरण के विरोधी थे, ठीक है, क्योंकि एकीकरण के पश्चात इनकी स्वतंत्र सत्ता समाप्त हो जाती। अब देखो, बाह्य कारण तो आपने समझ लिया, अब मैं यहाँ पे आंतरिक कारणों की चर्चा करूं, क्योंकि आंतरिक कारणों में क्या है कि जो शासक वर्ग है, ठीक है, क्योंकि भाई देखो अलग अलग थे तो हर क्षेत्र में अपने अपने शासन था, उनका अपना अपना शासन था। अगर एकीकरण हो जाता इटली का तो क्या हो जाता, उनकी सत्ता समाप्त हो जाती, स्वतंत्र सत्ता समाप्त हो जाती, क्योंकि एक व्यवस्था बनाई जाती ना फिर वहां पे एक व्यवस्था जब बनती तो स्वतंत्र सत्ता उनकी क्या होती, समाप्त हो जाती। इसलिए भी इटली के कुलीन एवं सामंत भी एकीकरण के विरोधी थे, कुलीन और सामंत, ठीक है, कुलीन और सामंत भी विरोधी निकल गए एकीकरण के, ठीक है। दरअसल नेपोलियन के पतन के पश्चात यह वर्ग पुनः सामंतवादी एवं जागीरदारी व्यवस्था स्थापित करना चाहता था। तो नेपोलियन का जब पतन हुआ उसके बाद ये लोग भी सामंतवादी एवं जागीरवादी व्यवस्था फिर से स्थापित करना चाहते थे, ये भी एक कारण बन जाए आपका, ठीक है। चूंकि 1815 तक इटली में औद्योगिकरण क्रांति के चिन्ह भी मौजूद नहीं थे, अतः यहाँ अभी भी महत्वपूर्ण संपत्ति भी संपत्ति थी, मह, भूमि से जुड़े कुलीन वर्ग का यह डर स्वाभाविक था कि एकीकरण से उसका महत्व कम हो जाएगा और उनकी भूमि छिन जाएगी। तो सिंपल सी अगर मैं बात बताऊं आप सभी को, तो वो लोग अपनी स्वतंत्रता से डर रहे थे कि उनकी स्वतंत्रता जो है वो समाप्त हो जाएगी अगर हम एकीकरण करने लगे तो। एकीकरण होने की वजह से स्वतंत्रता समाप्त हो जाती, इस वजह से यहाँ पे लोग डर रहे थे, ठीक है। ये एक कारण निकल के सामने आया। फिर देखोगे इटली की जनता गरीब, अशिक्षित एवं पिछड़ी हुई थी। साथ ही इटली में आर्थिक विषमता भी थी, भी विषमता भी व्याप्त थी। उत्तरी इटली अर्ध अर्ध औद्योगिक तथा जबकि दक्षिणी इटली अविकसित एवं ग्रामीण। अर्ध औद्योगिक, अर्ध औद्योगिक का मतलब हो गया कि यहाँ पे अभी विकास कार्य हो रहे थे, विकास कार्य कार्य अभी चल रहे थे, चल रहे थे, ठीक है। अभी कुछ ज्यादा यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था। साथ में जो साउथ इटली था, ठीक है, दक्षिण इटली जो था आपका, वो अविकसित और ग्रामीण था, इस वजह से भी यहाँ पे समस्याएं बनी हुई थी, ठीक है। आगे देखोगे एकीकरण के संदर्भ में कई तरह की विचारधाराएं थी और इनमें इस बात पर विवाद विवाद था कि किस विचारधारा के तहत एकीकरण किया जाए। बहुत सारी विचारधाराएं सामने आ रही थी, इस बात का भी यहाँ पे समस्या हो रही थी कौन सी विचारधाराओं को माना जाए, ठीक है। मेजनी इटली का एकीकरण गणराज्य के रूप में चाहता था। मेजनी, मेजनी साहब थे जो इटली का एकीकरण गणराज्य के रूप में चाहता था, जो जियोवर्टी संघीय राज्य का समर्थक था, ठीक है। तथा वही पोप, ठीक है, पोप साहब जो आपके हैं, पोप के अधीन इटली के सभी राज्यों के संघ का समर्थन समर्थक था। वही काबूर, ठीक है, वही काबूर साहब संवैधानिक राजतंत्र में विश्वास करता था। तो ये सब भी कारण थे यहाँ पे इटली के एकीकरण में, इस वजह से भी इटली का एकीकरण यहाँ पे नहीं हो पा रहा था, ठीक है, याद रखिएगा सभी लोग। तो ये सब भी बहुत सारे कारण की विचारधाराओं का भी प्रभाव यहाँ पे देखने को मिला। चलिए, तो आज का हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और आज मैं आज पहली क्लास है यहाँ पे, इस वजह से थोड़ी सी छोटी क्लास रखे हैं, ठीक है, आ, याद रखिएगा। तो सभी लोग शेयर और लाइक करना नहीं भूलेंगे। तो छोटी क्लास है आज हमारी, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया, कल से हम इसके बारे में अच्छे तरीके से यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। तो आज मैंने रुकावट पढ़ा दिया है कि यहाँ पे इटली का एकीकरण की भूमिका क्या थी और साथ में उसके एकीकरण में क्या समस्याएं आ रही थी, उन समस्याओं पे चर्चा कर लिया। अब सहायक वाली पढ़ेंगे कि कल इटली के एकीकरण में क्या चीजें सहायक साबित हुई, ठीक है, उसके बारे में याद रखिएगा। उनतीस तारीख को यहाँ पे फ्री टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए चली जाइए, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मंडे टू फ्राइडे आपको साढ़े सात पी एम पे होता है डेली करंट अफेयर्स का क्विज है यहाँ पे, और मंडे टू फ्राइडे आपको टेन ए एम पे होता है यहाँ पे स्टैटिक क्विज, ठीक है, याद रखिएगा। तो ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, इनरोल करने के लिए कोड लगा सकते हैं ए एन के जीरो सिक्स, याद रखना, इनरोल कर लीजिएगा आप लोग।
मेरी स्पेशल क्लास 10 एम पे चलती है डेली और शाम को 4 पीएम पे। दो क्लासेस मेरी ऑनगोइंग है, चल रही है यहाँ पे। प्लस क्लासेस आपकी यहाँ पे इनरोल करने के लिए आप लोग कोड लगा सकते हैं ए एन के जीरो सिक्स। कोई भी अगर आप फ्री क्लासेस या पेड क्लासेस देखना चाहते हो, ये कोड अगर सब्सक्रिप्शन लेना है आपको तो पेड सब्सक्रिप्शन, अगर पेड सब्सक्रिप्शन आपको लेना है, परचेज करना है तो ये कोड लगा के आप लोग टेन परसेंट का ऑफ ले सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे उनतीस तारीख को नया बैच आपको देखने को मिला था, नया बैच जैसे ही आपका आएगा आपको सूचना दे दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच. आप मुझे अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे फॉलो भी कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आप सभी को लाइव पढ़ाता हूँ, तो जिन बच्चों को मुझे वहाँ पे फॉलो करना है वो लोग मुझे वहाँ पे फॉलो कर लें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही बेटा, thank you so much for watching this class, bye bye, take care. फिर मुलाकात होगी आप सभी से नए अध्याय में, इसके नए पार्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। बस लाइक करना नहीं भूलेंगे, शेयर करना नहीं भूलेंगे, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलेंगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care, good night, let's crack it. चलिए bye bye, take care, thank you so much, bye bye, take care. चलिए मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। चलिए।